हेलो फ्रेंड्स, मैं Mahesh Solanki स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं और एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन, ठीक है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन देख रहे हैं और इसी के साथ हम लोग और भी वीडियो बनाएंगे। अगर और हाँ भाई वेट, वीडियो बनाने में थोड़ा मेहनत लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना थोड़ा बहुत, ठीक है, क्योंकि थोड़ा वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है। आप एक लाइक कर दोगे तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। क्या लिखा है, NPO का क्वेश्चन है बाय the way. अगर आपने पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो मेरा ये सजेशन है कि वो पहला वाला वीडियो देख ले, ये पार्ट नंबर टू है, ठीक है। तो बेसिक इंट्रोडक्शन हम लोग ने वीडियो नंबर वन में कर लिया है, अभी हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। क्या लिखा है, from the following information prepare receipt and payment account of Shahu college of Kolhapur for the year ended thirty first March two thousand twenty, ठीक है सर। ये thirty first March two thousand twenty ये बोला है ना, तो thirty first March two thousand twenty sir जो साल का अपने को रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट दिया होगा, ठीक है, ये हमारा कौन सा ईयर होगा सर, तो ये हमारा ये हमारा होगा करंट ईयर। और ठीक है, और मैंने आपको NPO में बोला था जब भी क्वेश्चन पढ़े हम लोग क्या लिखेंगे सर, हमारा करंट ईयर, लास्ट ईयर और कौन सा ईयर, नेक्स्ट ईयर, ठीक है। अभी मुझे बताओ सर करंट ईयर कौन सा है हमारा, ठीक है, तो thirty first March two thousand twenty, thirty first March two thousand twenty मतलब कहना है इसे nineteen twenty is my current year, okay sir. तो लास्ट ईयर क्या हो गया sir, eighteen and nineteen, okay, and next year क्या हो गया, twenty and twenty one, okay. अभी देखो क्या लिखा है, तो अपने को रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट दिया है and additional information, okay sir, additional information दिया है, prepare income and expenditure account for the year ended thirty first March two thousand twenty and the balance sheet as on that date, okay, कोई बात नहीं। तो देखो सर रिसीट साइड पे, रिसीट साइड पे सबसे पहले क्या दिया है, तो रिसीट साइड पे अपने को दिया है opening balance, opening balance cash और बैंक का बैलेंस दिया है। <coughs> सॉरी, ये कहाँ जाएगा सर, तो लास्ट ईयर balance sheet के कौन से साइड पे, तो last year balance sheet asset side, ठीक है। अब ये रिसीट है, रिसीट है मतलब सर पैसा मिल रहा है, है ना सर, पैसा मिल रहा है, या तो फिर ये मेरा income होगा, है ना, या तो फिर क्या होगा sir, liability. Okay, interest, interest क्या है मेरा, income है। ओके, donation, sir donation कुछ भी नहीं बोला तो income है, ठीक है, जनरल पर्पस के लिए मिलता है। अरे सर पता है क्या, सल्लू वाला एग्जांपल दिया था मैंने, donation दिया और आप लोग ने चिल्लर वगैरह दिया था, ठीक है, तो ये donation income है। अगर कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए बोला होगा तो क्वेश्चन में अपने को मेंशन करेंगे, ठीक है। Tuition fees income, Admission fees income, drama receipt income, okay, rent from use of hall, sir ये भी क्या होगा, income, ओके ठीक है। लेगसीज और ब्रैकेट में बोला है कैपिटल, कैपिटल मतलब कैपिटलाइज, यहाँ थोड़ा सा फॉर्मेट हिल गया, ठीक है, तो ये कहाँ जाएगा sir, liability, ठीक है, कैपिटल फंड में ऐड कर दो या सेपरेटली लिख लो, ठीक है। उसके बाद क्या दिया है, पेमेंट साइड पे आना, पेमेंट साइड पे क्या बोला है, सैलरी, सैलरी क्या हो जाएगा sir, expense, printing and stationery expense, book assets, furniture assets, drama expense क्या होगा, एक्सपेंस। अभी देखो sir इसका दो ट्रीटमेंट हो सकता है, क्या sir दो ट्रीटमेंट, तो देखो यहाँ हम लोग को ड्रामा एक्सपेंस दिया है, कितना दिया है, 45,000, और यहाँ अपने को बोला है रिसीट फ्रॉम ड्रामा, ठीक है, ड्रामा रिसीट, ड्रामा रिसीट कितना है, 50,000, ठीक है, ये दो अपने को दिया है। तो क्या कर सकते हैं sir हम लोग, नेट सेट कर सकते हैं या फिर वैसे नहीं करें तो हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे sir, receipt from drama को income side पे लिख दो, ड्रामा एक्सपेंस को एक्सपेंस साइड पे लिख दो, या तो फिर हम लोग इसको नेट करके 5000 का income दिखा सकते हैं, ठीक है, दोनों भी ट्रीटमेंट चलता है। ओके ओके sir, उसके बाद क्या है, पोस्टेज, पोस्टेज क्या है, expense, telephone charges expense, electricity expense, magazine and newspaper expense, उसके बाद क्लोजिंग बैलेंस कैश और बैंक, तो कैश एंड बैंक कहाँ जाएगा sir, current ईयर के balance sheet के एसेट साइड पे। Very good, very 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 good, okay. Additional information sir, additional information, तो एडिशनल इंफॉर्मेशन क्या है sir हमारा, देखते हैं एडिशनल इंफॉर्मेशन में क्या दिया है। आउटस्टैंडिंग सैलरी कितना है sir, outstanding salary 35,000। Sir 35,000 तो दिया है, बट sir इसमें ईयर नहीं बोला, ईयर नहीं बोला तो ये कौन सा ईयर हो गया, current ईयर, ठीक है। और sir आपको फॉर्मूला याद है क्या, अल्लाह, ओ अल्लाह, फिर क्या है sir, ओपी ओपी और सी सी एल एल। बताओ sir इसमें current ईयर का आउटस्टैंडिंग क्या होता है, ऐड, यस, तो current ईयर आउटस्टैंडिंग क्या होगा sir, ऐड, और दूसरा फिर कहाँ जाएगा sir, balance sheet के liability साइड पे, और ऊपर जाने का और किसको टिक मार्क करने का, सैलरी को टिक मार्क कर देने का। Is that clear? Okay. उसके बाद क्या बोला है, <coughs> सॉरी, उसके बाद बोला है sir 60% of donation, 60% of donation are for which fund, building fund, specific donation है sir, ठीक है, and balance to be treated as revenue income. Okay okay, ऊपर जाने का टिक मार्क करने का, किसको टिक मार्क करोगे? Donation को टिक मार्क करोगे, एडजस्टमेंट है, ठीक है। तो उन्होंने बोला ये जो Donation है उसमें से जो 60% Donation है building fund के लिए, मतलब स्पेसिफिक पर्पस वाला, ठीक है। सल्लू भाई का एग्जाम्पल पता है ना, मैंने Donation दिया था और आप लोग ने Donation दिया था, बस वही एग्जाम्पल, ठीक है। जो मैंने Donation दिया वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए था, और आप लोग ने जो चिल्लर Donation दिया था वो क्या था sir? Income है ना, रेवेन्यू ट्रीट कर दिया। ओके, उसके बाद अपने को क्या बोला है यहाँ sir, कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया है। क्या दिया है sir extra information? <coughs> First April 2019 and thirty first March 2020। तो कहना है ये जो हमारा बैलेंस है ये ओपनिंग बैलेंस है और ये कौन सा बैलेंस है sir? Closing balance. Sir opening balance मतलब कौन सी ईयर का फिगर है sir? ये लास्ट ईयर का फिगर है। ओके sir, देखो देखो कैपिटल फंड तो दे दिया है sir, कैपिटल फंड पहले ही दिए है। अच्छा sir, कैपिटल फंड अगर हम लोग को दे दिया है तो क्या हम लोग लास्ट ईयर का balance sheet बनाएंगे? क्या लास्ट ईयर का balance sheet बनेगा? Sir लास्ट ईयर का balance sheet नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? Because इसका मेन मकसद क्या होता है? Just to find out capital fund. अगर कैपिटल फंड हम लोग को क्वेश्चन में पहले से दिया है तो क्या हम लास्ट ईयर का balance sheet बनाएंगे? नहीं जनाब, नहीं बनाएंगे। ओके ठीक है, तो sir because capital fund given in the question, हम लोग को लास्ट ईयर का balance sheet बनाने की जरूरत नहीं है sir. ओके कोई बात नहीं। तो sir ये कहाँ जाएगा sir? Current ईयर के balance sheet के liability साइड में। Is that clear? Okay, उसके बाद building fund हम लोग के पास ओपनिंग बैलेंस दिया है तो ये कहाँ जाएगा sir? Last year balance sheet liability side. Okay, furniture दिया है तो ये फर्नीचर हमारा ओपनिंग बैलेंस हो गया, last year balance sheet asset side और last year balance sheet asset side. तो देखो फर्नीचर इधर एडजस्टमेंट में भी दिया है, बुक्स एडजस्टमेंट में भी दिया है और ऊपर हम लोग ने ड्यूरिंग the year purchase भी किया है, मतलब फर्नीचर का फॉर्मूला आएगा। Is that clear? ठीक है sir, क्या इन लोग का जो कैपिटल है फंड, क्या वो करेक्ट है क्या? चेक करना है। अरे कर लेते, कर लेते कैसे sir? Four lakh fifty plus one lakh sixty three, ठीक है, माइनस क्या करेंगे sir? Fund, building fund four lakh thirteen thousand five hundred minus करके देखने का, ठीक है। तो four lakh fifty minus one lakh sixty three thousand minus Four lakh thirteen thousand five hundred, ठीक है। तो one lakh ninety nine thousand five hundred plus अपने को ऊपर कुछ एडजस्टमेंट दिया, यस sir कैश दिया है, कैश सिक्स थाउजेंड और वन लाख ये ऐड कर देंगे तो sir टैली हो रहा है, ठीक है। तो sir कैपिटल फंड उन लोग का बराबर है, अगर लास्ट ईयर की balance sheet हम लोग बनाए तो भी, ठीक है। चलो sir अगर लास्ट ईयर की balance sheet बना दिया तो कोई दिक्कत है क्या? अरे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अपन एक बार चेक कर लेंगे sir, है ना। तो प्रैक्टिस के लिए लास्ट ईयर का balance sheet बना देंगे हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है sir, लास्ट ईयर का balance sheet बना देते हैं, ठीक है। तो चलो लास्ट ईयर का भी बैलेंस बना, balance sheet बनाएंगे, बट एग्जाम में अगर समझो कैपिटल फंड दिया है तो लास्ट ईयर का balance sheet बनाने की जरूरत नहीं है। Is that clear? Okay चलो पोस्टिंग करते हैं। सबसे पहले receipt side पे, receipt side पे, receipt side पे sir क्या है? Opening balance, opening balance cash और बैंक कहाँ जाएगा sir? लास्ट ईयर की balance sheet में। तो देखो यहाँ मैंने एकदम मस्त income and expenditure account बना के रखा हुआ है। <coughs> तो income and expenditure account for the year ended thirty first March two thousand twenty twenty three. Oh my god, गलती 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 sir, receipt and payment हमारा बीस का है, receipt and payment कितना है? बीस का है, तो यहाँ thirty first March two thousand twenty आएगा। उसके बाद balance sheet thirty first March two thousand twenty और यहाँ क्या होगा? Thirty first March two thousand nineteen. ये कौन सी ईयर का balance sheet है sir? ये लास्ट ईयर का balance sheet है। और ये कौन सी ईयर का balance sheet है? ये ट्वेंटी, ये करंट ईयर का balance sheet है। Is that clear? Okay, अभी मुझे बताओ sir अपने पास क्या है? अपने पास है कैश और बैंक सिक्स थाउजेंड और वन लाख। तो ये कहाँ जाएगा sir? Six thousand and one lakh last year balance sheet asset side. वैसे तो हम लोग नहीं बनाने वाले, बट प्रैक्टिस के लिए बना देते sir. तो यहाँ लिख देते हैं कैश और बैंक, ठीक है। तो sir कैश कितना है? सिक्स थाउजेंड और बैंक कितना है? वन लाख, ठीक है। ओके ओके sir, और यहाँ है ना थोड़ा सा फॉर्मेट हिल गया है, थोड़ा एडजस्ट कर लेना sir. ये जो अपना इंटरेस्ट है ना ये थर्टी थाउजेंड है, donation है वो थ्री लाख फिफ्टी है, ट्यूशन फीस है वो नाइन लाख फिफ्टी है, admission fees thirty two thousand है, ड्रामा receipt फिफ्टी थाउजेंड है और रेंट यूज थ्री थाउजेंड है और legacies thirty thousand. Okay ठीक है। तो sir इंटरेस्ट, <coughs> इंटरेस्ट हमारा कितना है? थ्री लाख फिफ्टी, नहीं सॉरी सॉरी थ्री लाख फिफ्टी नहीं है, इंटरेस्ट हमारा कितना है? इंटरेस्ट है थर्टी थाउजेंड। ओके, तो इंटरेस्ट इज थर्टी थाउजेंड, तो income साइड पे आएगा। income साइड पे हम लोग क्या लिखेंगे? By interest, how much? Thirty thousand, no adjustment is given. Okay, उसके बाद क्या है sir? उसके बाद donation, donation कितना है sir? Three lakh fifty, donation पे एडजस्टमेंट है तो donation income साइड पे लिखेंगे बाय donation sir donation कितना आएगा? तो donation three lakh fifty thousand. So three lakh fifty thousand inner column में लिखेंगे because adjustment is given. Okay, ठीक है। उसके बाद क्या है sir? उसके बाद है tuition fees nine lakh fifty thousand, तो लिखेंगे by tuition fees nine lakh fifty thousand. Then tuition fees, tuition fees के बाद sir क्या है? Admission fees, admission fees, admission fees कितना है sir? So admission fees is thirty two thousand five hundred. तो admission fees by admission fees thirty two thousand five hundred. Okay, next tuition fees के बाद drama receipt, drama receipt is fifty thousand, fifty thousand, तो इधर लिखेंगे बाय ड्रामा receipt. ठीक है, तो ड्रामा receipt कितना है sir? Fifty thousand. अब इसको नेट सेट भी कर सकते हैं, ड्रामा receipt में से ड्रामा एक्सपेंस माइनस कर देंगे, वो भी कर सकते हैं, और दोनों को सेपरेट लिखा तो भी चलेगा। ठीक है, उसके बाद क्या है? Rent from use of hall कितना है sir? थ्री थाउजेंड। तो by rent from use of hall how much? Three thousand. Okay, उसके बाद क्या लिखा है? Legacy है, legacy are to be capitalise, bracket में बोला है कैपिटल। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे sir? Balance sheet में, करंट ईयर के balance sheet में सबसे पहले क्या लिखते हैं? कैपिटल फंड। ठीक है, कैपिटल फंड, इसमें लेगसीज, तो sir लेगसीज ऐड कर देंगे, तो कैपिटल फंड में लेगसीज ऐड हो जाएगा, that is thirty thousand. ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे थर्टी थाउजेंड। ठीक है, वैसे तो दो कॉलम बनता है sir, बट मैंने नहीं बनाया तो मैं एडजस्ट कर लूँगा उसमें, आपको भी उसी तरीके से एडजस्ट कर लेना है। ठीक है, ओके sir, एग्जाम में भी नहीं बनाया तो चलेगा? चलता है sir, चलता है। ओके, नेक्स्ट, तो receipt side is completed, come on payment side. Payment side पे क्या दिया है? Salary. Oh my god sir, salary देखो eleven lakh seventy seven thousand five hundred, क्या सैलरी दिया है sir, इतना सैलरी अपने को भी होना चाहिए बाबा। तो इधर टू सैलरी, टू सैलरी कितना है sir? Eleven lakh seventy seven thousand five hundred.
मजा आ गया sir अमाउंट देखकर, eleven lakh seventy seven thousand five hundred. Printing and stationery sir, printing and stationery thirteen thousand five hundred. तो इधर क्या आएगा, to printing and stationery thirteen thousand five hundred. Okay, उसके बाद क्या दिया है, उसके बाद क्या दिया है, अ, उसके बाद sir बुक्स दिया है, तो ये बुक्स पेमेंट साइड पे दिया है, it means during the year हम लोग ने बुक्स क्या किया sir, परचेज किया है, ठीक है। तो during the year books purchase किया, तो यहाँ बुक्स का फॉर्मूला आएगा, तो बुक्स को अंडरलाइन करूँगा मैं, बुक्स को अंडरलाइन करके क्या लिखेंगे sir, तो बुक्स को अंडरलाइन करके opening balance during the year हम लोग ने क्या किया sir, बुक्स को परचेज किया, ठीक है। तो sir कितना है, कितना है, कितना है, तो sir बुक्स है फोर्टी फोर थाउजेंड, तो फोर्टी फोर थाउजेंड और दो तीन लाइन छोड़ देंगे, शायद कुछ एडजस्टमेंट आ जाए, ठीक है। उसके बाद <clears throat> उसके बाद बुक्स के बाद क्या था sir, फर्नीचर, ठीक है। तो फर्नीचर, फर्नीचर भी हम लोग ने दो जगह पे देखा था, तो इसका भी फॉर्मूला आएगा। सबसे पहले क्या होता है sir, ओपनिंग बैलेंस, फिर ड्यूरिंग द ईयर हम लोग ने फर्नीचर क्या किया है, परचेज किया है, तो परचेज हम लोग ऐड कर देंगे। बताओ sir परचेज कितना है, कितना है, कितना है, thirty nine thousand sir, thirty nine thousand. तो थर्टी नाइन थाउजेंड हम लोग परचेज में जाके ऐड कर देंगे thirty nine thousand. Is that clear? ठीक है, ओके। इधर भी दो तीन लाइन छोड़ देने का, ठीक है, कुछ एडजस्टमेंट वगैरह आ जाएगी। ओके sir, उसके बाद क्या है, अच्छा उसके बाद है drama expense forty five thousand sir. Drama करने का पैसा खर्चा, सॉरी पैसा नहीं खर्चा हुआ sir ड्रामा करने का, तो drama expense to drama expense forty five thousand sir, forty five thousand, okay. उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, postage three thousand five hundred, telephone charges three thousand, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे to postage, to postage three thousand five hundred और टेलीफोन चार्जेस कितने हैं, tele charges three thousand. Okay sir, next. उसके बाद है electricity charges that is thirty thousand five hundred, तो इधर आएगा to electricity charges, how much electricity charges, thirty thousand five hundred.
नेक्स्ट, ओके, उसके बाद सर क्या है, मैगजीन एंड न्यूज़पेपर 3000, तो to magazine and newspaper, how much magazine and newspaper? So magazine and newspaper is 3000, so magazine and newspaper 3000, okay. उसके बाद क्या दिया है? उसके बाद दिया है कैश और बैंक। कैश है 31,000, बैंक है 1,61,500। तो करंट ईयर के balance sheet के असेट साइड पे जाके लिखेंगे कैश हाउ मच 35,000, કેટલું દીધું છે ખબર નહીં સર, ખબર નહીં, ભૂલી ગયો। 31,000, 31,000, तो इधर 31,000। और बैंक कितना दिया है सर, बैंक कितना दिया है, तो 1,61,500। Is that clear? ठीक है, तो सर हमारा पोस्टिंग कंप्लीट हो गया। हमारा पोस्टिंग क्या हो गया सर, कंप्लीट हो गया। ओके ठीक है, एडजस्टमेंट पे आते हैं सर। ये कौन से ईयर का आउटस्टैंडिंग दिया है, तो कौन से ईयर का आउटस्टैंडिंग दिया सर, करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग दिया है। ठीक है, तो करंट ईयर आउटस्टैंडिंग क्या होता है सर, तो यहाँ देखो ना sir, current year outstanding add, तो सैलरी में जाएंगे और सैलरी में जाके ऐड कर देंगे, ऐड करंट ईयर आउटस्टैंडिंग कितना है सर, करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग 35,000, भरा नहीं सर, इसका जी नहीं भरा, 11,77,000 लेने के बाद भी जी भरा नहीं sir. सो 11,77,500 प्लस 35,000 कितना आया sir, 12,12,500। ओके, ये आउटस्टैंडिंग कहाँ जाएगा सर, आउटस्टैंडिंग liability साइड पे क्या लिखेंगे हम लोग, outstanding salary how much, 35,000। Okay, उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, the 60% of donation is for building fund. Okay sir, building fund के लिए तो ऊपर जाने का, donation में देखने का, donation में माइनस करेंगे, लेस कितना percent, 60% for which fund, for building fund. तो इसका निकालने का सर थ्री लाख फिफ्टी का अपने को कितना परसेंट चाहिए, 60%, तो two lakh ten thousand, two lakh ten thousand sixty percent आया sir. Okay, so two lakh ten thousand sixty percent, तो माइनस कर दो थ्री लाख फिफ्टी में से, तो कितना आएगा 1,40,000। अच्छा सर, ये building fund में जाके ऐड करना है, तो देखो building fund तो यहाँ अपने को balance sheet में दिख नहीं रहा है, बट building fund आगे फ्यूचर में आने वाला है, तो यहाँ लिख देंगे हम लोग building fund. Sir कितना building fund है तो पता नहीं, बट building fund का donation अपने को मिल चुका है, तो ऐड donation कितना? I think so two lakh ten thousand. Yes sir, yes, very good, very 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 good. Hmm hmm hmm, okay, ठीक है। उसके बाद क्या है? <clears throat> आ, कितना हो गया sir? Donation, donation for building fund हो गया एडजस्टमेंट। उसके बाद sir capital fund, sir capital fund तो हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे, है ना, बट उन लोग ने दिया है sir कितना है, थ्री लाख, तो लिख देते हैं sir, उनका मान रख देते हैं। कितना दिया है sir उन्होंने? उन्होंने दिया है three lakh five thousand five hundred, ठीक है। सो उन लोग ने दिया है three lakh five thousand five hundred. Okay, building fund भी अपने को दिया है, कितना है? Four lakh thirteen thousand five hundred, तो यहाँ लिख देंगे four lakh thirteen thousand five hundred. तो ड्यूरिंग द ईयर sir अपने को donation मिला था, ठीक है, four lakh thirteen thousand five hundred ये building fund में donation ऐड कर देंगे टू लाख टेन थाउजेंड, तो आउटर में कितना आएगा? Six lakh twenty three thousand five hundred. Is that clear? But ये sir building fund last year भी आएगा sir, लास्ट ईयर का balance sheet नहीं बनाना है, अरे नहीं बनाना है, बट हम लोग जस्ट क्रॉस वेरीफाई कर रहे हैं कि building fund sorry capital fund बराबर दिया है कि नहीं, ठीक है। तो sir building fund last year हमारे पास building fund कितना था? Four lakh thirteen thousand five hundred था। Is that clear? Four lakh thirteen thousand five hundred. Next क्या दिया अपने को? अपने को फर्नीचर दिया है, ओपनिंग बैलेंस है वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे वन लाख सिक्सटी थ्री किसका दिया है sir? One lakh sixty three furniture का, और बुक्स का फोर लाख फिफ्टी, तो बुक्स का four lakh fifty, four lakh fifty thousand, okay. और फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस कितना दिया है? वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड, तो फर्नीचर का वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो देखो ना इसको ऐड कर देते हैं। अच्छा इसका ये कहाँ जाएगा? तो यहाँ भी चले जाएगा। क्या लिखेंगे? फर्नीचर, और क्या लिख देंगे? बुक्स। बुक्स कितना था sir? Four lakh fifty thousand, और फर्नीचर का कितना था? One lakh sixty three thousand. So one lakh sixty three thousand. Sir ये पिछले साल भी था, अभी भी है, आगे भी रहेगा। सॉरी, ओके। अभी हम लोग क्या करेंगे sir? बुक्स देखो, ओपनिंग में मेरे पास था four lakh fifty plus forty four thousand during the year मैंने परचेज किया, तो मेरा बुक्स का बैलेंस कितना हो गया sir? मेरा बुक्स का बैलेंस हो गया four lakh ninety four thousand.
बट sir, बट sir क्या हुआ sir? Sir क्लोजिंग बैलेंस तो कुछ और ही बयां कर रहा है, क्लोजिंग बैलेंस कुछ और ही बयां कर रहा है। क्लोजिंग बैलेंस बोल रहा है तुम्हारा बुक्स का वैल्यू रे बाबा four lakh forty four thousand हो गया। ओके sir, उन लोग ये बोल रहे हैं कि आपका बुक्स का बैलेंस हो गया four lakh forty four thousand. Sir ऐसा कैसा रे बाबा? Sir ड्यूरिंग द ईयर कुछ क्या हो गया, डेप्रीसिएशन। Sir यही तो NPO का खासियत है, क्वेश्चन में कहीं भी उन लोग ने डेप्रीसिएशन बोला क्या? नहीं, बट sir डेप्रीसिएशन लग गया कितना sir? तो four lakh forty four thousand इतना बैलेंस हो गया। तो difference between four lakh ninety four and four lakh forty four is nothing but fifty thousand and fifty thousand is nothing but depreciation. अरे समझा क्या? ओके, मुझे बताओ sir डेप्रीसिएशन का दूसरा इफेक्ट कहाँ आता है? तो डेप्रीसिएशन का दूसरा इफेक्ट आएगा income एंड expenditure के डेबिट साइड पे। क्या लिखेंगे? To depreciation on books, how much? Fifty thousand. Sir furniture का एक साथ में लिख सकते थे? यस लिख सकते थे, ठीक है, अंडरलाइन करके, ठीक है, it's just a way of presentation, ठीक है। उसके बाद sir बुक फर्नीचर का कितना हो गया? One lakh fifty. Sir one lakh fifty, इधर देखो sir, हम तो सपने सजो रहे थे कि हमारा furniture one lakh sixty three plus one lakh sorry thirty nine thousand, हम तो सपने सजो रहे थे अपना बैलेंस कितना है two lakh two thousand. Okay, but उसका बैलेंस हो कितना गया sir? वन लाख फिफ्टी हो गया। दिल के अरमां आंसुओं में बह गए, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया sir. तो sir यहाँ भी डेप्रीसिएशन लगेगा, यहाँ भी डेप्रीसिएशन। Sir कितना डेप्रीसिएशन? तो माइनस करने का वन लाख फिफ्टी हो गया sir, कितने का डेप्रीसिएशन लग गया? फिफ्टी टू थाउजेंड का डेप्रीसिएशन लग गया। अरे समझता है क्या, डोकिया में जाता है क्या? यस और नो? ओके, तो sir डेप्रीसिएशन कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड पे, to depreciation on furniture. Sir दो बार डेप्रिसिएशन ना लिख के डेप्रिसिएशन को अंडरलाइन करके बुक्स और फर्नीचर लिख सकते हैं क्या? यस, आप सब लिख सकते हैं, just a way of presentation. Okay, so depreciation को अंडरलाइन करके फिर बुक्स एंड फर्नीचर ये से भी लिख सकते हैं। ओके, तो sir इसी के साथ, इसी के साथ अपना क्वेश्चन होता है खत्म। ओके sir, क्वेश्चन खत्म हो गया। अभी अपन क्या करेंगे sir? तो पहले देखिए कि कैपिटल फंड बराबर है कि नहीं, है कि नहीं। क्लोज करने का, क्लोज करने का, टिक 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 क्लोज करो, कितना? Six thousand plus one lakh plus one lakh sixty, one lakh sixty three, one lakh plus six thousand plus four lakh fifty, six lakh ninety two, six lakh ninety two minus four lakh thirteen thousand five hundred. एक मिनट, एक मिनट, एक minute, four lakh fifty plus one lakh sixty three plus one lakh plus six thousand amount आता है। Sir क्या sir कैलसी लेके ऐसा करते हो? हाँ मैं तो यूज करता है बाबा कैलसी, ठीक है। कितना आ रहा है? तो सेवन लाख नाइनटीन थाउजेंड। बेटा वीडियो रिकॉर्ड करना है ना, तो क्या करें, टाइम तो थोड़ा बहुत बचाना पड़ेगा, है ना। तो seven lakh nineteen thousand minus four lakh thirteen thousand five hundred, तो कितना आया sir? Three lakh five thousand five hundred. बराबर sir क्वेश्चन में जो दिया है वो कैपिटल फंड बराबर है, ठीक है। तो कैपिटल फंड sir क्वेश्चन में जो कैपिटल फंड दिया है इसका मतलब ये हो जाता है sir लास्ट ईयर का balance sheet बनाने की जरूरत नहीं था, बट यहाँ हम लोग ने जस्ट क्रॉस वेरीफाई करने के लिए लास्ट ईयर का balance sheet बनाया। तो ये कैपिटल फंड हम लोग जाके कहाँ लिखते हैं sir? यहाँ कैपिटल फंड यहाँ कॉपी कर दिया। अभी बताओ sir income and expenditure account close करेंगे? अरे ऐसा नो, ठीक है sir, income and expenditure account close करते हैं। तो सबसे पहले sir एक स्टेप बताया था अगर आप लोग को याद हो तो, पहले ये दोनों टोटल कर लेने का, ठीक है, टेंशन लेने का नहीं sir, पेंसिल से वाला स्टेप करने का, ठीक है, पेंसिल से स्टेप करने का। Twelve lakh twelve thousand five hundred plus thirteen thousand five hundred plus forty five thousand plus three thousand five hundred plus three thousand, okay, plus thirty thousand five hundred plus again three thousand plus fifty thousand plus fifty two thousand. तो यहाँ का टोटल आ रहा है sir fourteen lakh thirteen thousand. यहाँ का टोटल कितना आ रहा है? फोर्टीन लाख थर्टीन थाउजेंड। और यहाँ का टोटल देखते हैं, यहाँ का टोटल कितना आएगा sir? Sir thirty thousand plus one lakh forty thousand plus nine lakh fifty thousand plus thirty two thousand five hundred plus fifty thousand plus three thousand. Sir यहाँ का टोटल है twelve lakh five thousand five hundred. Which side is more? More sir fourteen lakh, sir ये बराबर है फोर्टीन लाख थर्टीन थाउजेंड बड़ा है, अरे ऐसा no, so fourteen lakh thirteen thousand, fourteen lakh thirteen thousand is more, okay, so less कर देंगे sir. So balancing figure So fourteen lakh thirteen thousand less कर दिया। सो कितना आया? Two lakh seven thousand five hundred. क्या लिखेंगे इसको? By deficit carried down. Sir deficit हो गया, ओके सर डेफिसिट हो गया, रोना पड़ेगा अपने को, माइनस करना पड़ेगा सर। डेफिसिट हो गया सर, ओ हो हो, कितना डेफिसिट हो गया sir? Two lakh, two lakh seven thousand five hundred. Sir ये तो करना पड़ेगा अपने को लेस, ठीक है कोई बात नहीं, लेस कर देते हैं, लेस कर देते हैं। सो लेस कर देंगे, ठीक है, three lakh five thousand five hundred plus thirty thousand, ठीक है, तो कितना हो गया? One lakh twenty eight thousand. So one lakh twenty eight thousand हमारा कैपिटल हो गया। ह्यूज लॉस हुआ sir, huge loss. मतलब one lakh twenty eight thousand plus thirty five thousand plus six lakh twenty three thousand five hundred add करेंगे तो you will get seven lakh eighty six thousand five hundred, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग ये वाला टोटल करेंगे, ठीक है। तो टोटल करें कितना है? Four lakh forty four thousand plus one lakh fifty thousand plus three three lakh नहीं sorry thirty one thousand plus one lakh sixty one thousand five hundred, कितना आया sir? So seven lakh eighty six thousand five hundred. इसी के साथ अपना balance sheet टैली होते हुए, ठीक है। तो सर क्या इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं? यस, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो बताओ सर यहाँ क्या था सर? तो यहाँ लास्ट ईयर का balance sheet बनाने की जरूरत नहीं थी, क्यों? बिकॉज कैपिटल फंड क्वेश्चन में दिया था, ठीक है। तो मैंने एकदम आराम से धीरे धीरे सॉल्व करके, अ, पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके और तो आपको समझाने की कोशिश की है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव, अच्छा टेक अ स्क्रीनशॉट अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो ये रहा, अच्छा क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए, क्वेश्चन चाहिए तो ये रहा, ठीक है। ये पास्ट ईयर के ही क्वेश्चंस है, ठीक है। तो हम लोग जो अभी रिवीजन में करने वाले हैं वो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस ही सॉल्व करेंगे, ओके ओके, ठीक है। सो अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव लगा होगा गाइस तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और याद रहे फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना भूलना मत। Thank you so much for watching this video.